हेलो स्टूडेंट एंड फ्रेंड्स, आज आप लोग को किसी भी संख्या का घन कैसे निकालते हैं मात्र दो सेकंड में या तीन सेकंड में आप लोग को क्लियर करा दिया करा दिया जाएगा। और इससे पहले वाले वीडियोज में आप लोग को वर्ग पढ़ाया गया था और वर्गमूल पढ़ाया गया था, तो आप लोग क्लियर कर लिए होंगे। तो चलते हैं अपने टॉपिक्स पर, घन पर। तो घन को इंग्लिश में cube भी बोला जाता है और घन या cube निकालने का सबसे आसान तरीका जो बता रहे हैं तो उसको समझने के लिए, और ये इसमें जो बताया जाएगा वो एक से सौ तक ही केवल बताया जाएगा। और ये जो घन बताया जाएगा तो इसमें आप लोग एक से दस तक घन को हो सके तो आप लोग याद कर लीजिए कर लीजिएगा, जिससे आप लोग को आसान रहेगा। और जहाँ तक उम्मीद है कि यदि आप लोग कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे तो याद भी होगा। तो अब घन का मतलब क्या होता है, किसी भी संख्या घन का मतलब उसके पावर में थ्री होना चाहिए, उसके घात में थ्री होना चाहिए। और उसका मतलब कि जो बेस में रहेगा, जो आधार में रहेगा, उसका तीन बार गुणा करते हैं। तो एक का घन एक आएगा, दो का घन तो दो का तीन बार गुणा कीजिए आठ आएगा। इसी तरह तीन का घन तो तीन में तीन का गुणा कीजिए तो तीन मतलब तीन बार गुणा कीजिए तो तीन लेकर नौ लेकर सत्ताईस हो जाएगा। चार का घन चौसठ, पाँच का घन एक सौ पच्चीस, छः का घन दो सौ सोलह, सात का घन तीन सौ तिरालीस, आठ का घन पाँच सौ बारह, नौ का घन सात सौ उनतीस, दस का घन एक हज़ार हो जाएगा। ठीक, और इन्हीं सब का प्रयोग करते हुए हम सभी संख्याओं का घन निकालेंगे। अब हम एक एक अंक वाली जो संख्याएं तो उनका घन तो क्लियर हो गया। अब जो दो अंक वाले हैं जैसे दस से लेकर निन्यानवे तक, उनका घन कैसे निकालेंगे, तो उनका घन समझिए। तो जैसे मैं एग्जाम्पल चट लिए हैं, इसी एग्जाम्पल से आप लोगों को क्लियर हो जाएगा। हमको सोलह का घन निकालना है कि सोलह का घन बराबर वाट कितना होगा। तो इसके लिए हम लोग करते हैं क्या, तीन लाइन खींचते हैं, ठीक। और इस जो पहला वाला इसका घन यहाँ लिख देते हैं, तो एक का घन देख लीजिए उसमें कितना है, एक का घन एक है। अब छः है तो छः का घन देख लीजिए कितना है, तो छः का घन दो सौ सोलह है, ठीक। अब उसके बाद क्या करते हैं, मतलब पहले वाले घन करके यहाँ लिखते हैं, दूसरे वाले का घन मतलब cube करके लास्ट में लिखते हैं। अब पहले वाले का वर्ग करके उसमें इसका गुणा कर देते हैं, तो एक का वर्ग, वर्ग मतलब उसी में उसी का गुणा, तो एक में एक का गुणा होगा तो एक आएगा, और जो आएगा वर्ग करने पर उसका दूसरे वाले में गुणा करेंगे तो एक का वर्ग एक और छह का गुणा करेंगे तो एक का गुणा छह में तो छह हो जाएगा, ठीक। अब जैसे यहाँ किए हैं वैसे यहाँ वाले में करेंगे। अब दूसरे वाले का वर्ग करके पहले वाले में गुणा कर दीजिए, तो छह का वर्ग छत्तीस और छत्तीस का गुणा एक में करेंगे तो छत्तीस एक कम छत्तीस हो जाएगा। यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। अब उसके बाद इसका दो गुना इसका दो गुना कर देते हैं, तो छह का दो गुना बारह और छत्तीस का दो गुना बहत्तर हो जाएगा। फिर ऐसे लाइन खींच लेते हैं, ठीक। दो सौ सोलह है, दो सौ सोलह उतार देंगे। अब यहाँ पर एक अंक छोड़कर बाकी दो अंक जो बचेगा उसको हासिल में यहाँ ले लिया जाएगा, इक्कीस हो जाएगा। आप जोड़ते हैं तो छः दो आठ एक नौ, नौ हो गया। अब यहाँ हो गया तीन दो पाँच और पाँच और सात बारह हो गया। यहाँ पर भी एक अंक छोड़ेंगे, जैसे यहाँ पे एक अंक छोड़े थे बाकी जो बच गया था उसको कैरी में ले लिया था, उसी तरह यहाँ भी एक अंक छोड़ के जो बच जाएगा उसको कैरी में ले लेंगे। तो यहाँ बारह बच गया तो बारह ले लेंगे यहाँ पर। तो दो और दो चार और छः दस, दस के शून्य हासिल लगा एक, एक एक दो और हासिल एक तीन। तो यहाँ भी एक अंक छोड़ेंगे, जैसे यहाँ एक अंक छोड़े थे, यहाँ एक अंक छोड़े थे, यहाँ एक अंक छोड़े थे, जो बच जा रहा है इसको कैरी में ले लीजिए। तो तीन बच गया तो तीन यहाँ ले लेंगे, तो हो जाएगा तीन और एक चार।
अब उसके बाद जो यहाँ पहले स्थान पर जितना भी संख्या रहता है, चाहे एक अंक में आए, चाहे दो अंक में आए, चाहे तीन अंक में आए, चाहे चार अंक में आए, पहले स्थान पर जो भी संख्या रहेगा उसको पूरा ले लिया जाएगा। तो इसको हटाते हैं, हम लिखते हैं इसका घन कितना आएगा। और उसके बाद जो जो मतलब उसके बाद इसमें का एक अंक, इसमें का एक अंक, इसमें का एक अंक, वो भी दाएं साइड का जहाँ पर टिक किए हैं, तो जीरो है जीरो, नौ है नौ, छः है छः, तो इसका मतलब सोलह का घन कितना हो जाएगा चार हजार छियानवे। सोलह का घन कितना हो जाएगा चार हजार छियानवे। अब उसी तरह हम निकालते हैं किसका घन, उन्नीस का घन। उन्नीस का घन बराबर वाट, देखिए क्या आता है। तो सबसे पहले हम लोग क्या लिखेंगे, तीन लाइन खींचेंगे। यहाँ पर एक है तो एक का घन एक, और नौ का घन कितना हो जाएगा, तो नौ का घन देख लीजिए कितना हो रहा है, तो नौ का घन कितना है सात सौ उनतीस है। और फिर इसका वर्ग करके इसका गुणा करेंगे तो एक का वर्ग एक आएगा और नौ को गुणा करेंगे तो हो जाएगा नौ। अब इसका वर्ग करके मतलब दूसरे वाले का वर्ग करके पहले वाले में गुणा कर लीजिए तो नौ का वर्ग इक्यासी, वर्ग मतलब उसी में उसी का गुणा, तो नौ में नौ गुणा करेंगे तो इक्यासी, इक्यासी का गुणा एक में करेंगे तो इक्यासी आ जाएगा। अब इसका दो गुना कर दीजिए तो नौ का दो गुना अट्ठारह और इक्यासी का दो गुना कितना हो जाएगा, दो एकम दो, दो आठ सोलह, एक सौ बासठ हो जाएगा। अब इसको जोड़िए पूरा, सात सौ उनतीस है। अब इसका एक अंक छोड़िए, जो बच जा रहा है इसको हासिल ले लीजिए, तो बहत्तर बच गया आपका, यहाँ हासिल हो जाएगा। तो दो और दो चार और एक पाँच हो जाएगा। अब हो जाएगा यहाँ पर आठ सात पंद्रह, पंद्रह और छः, या यहीं से जोड़ देते हैं, आठ छः चौदह, चौदह छः बीस, इक्कीस, इक्कीस हो गया। और यहाँ पर कैरी बचा नहीं है आपका, हासिल बचा नहीं, तो इक्कीस के एक आपका दो बच जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा हासिल। तो एक और दो मिलकर कितना हो जाएगा तीन। यहाँ भी एक अंक छोड़िए, जितना बच जाए उसको हासिल में ले लीजिए। तो कितना बच गया इस बार, इकतीस बच गया, तो इकतीस यहाँ हासिल में ले लेंगे। तो नौ एक दस और आठ अट्ठारह के आठ हासिल लगा एक, ठीक, नौ एक दस आठ अट्ठारह के आठ हासिल लगा एक, तीन एक चार और एक पाँच। फिर यहाँ भी एक अंक छोड़िए, फिर इसको ले लीजिए, तो यहाँ हो जाएगा आपका पाँच बचा है, तो यहाँ पाँच लिख देंगे, तो पाँच और एक छः। अब यहाँ पर जितना भी बचा रहेगा इस पहले स्थान पर, इस पहले स्थान पर जितना भी बचा रहेगा उसको पूरा यहाँ लिखा जाएगा, चाहे एक अंक में बचा हो, चाहे दो अंक में, चाहे तीन अंक में, चाहे चार अंक में बचा हो। अभी तो फिलहाल में एक ही अंक में बच रहा है, यदि दो अंक, तीन अंक, चार अंक कुछ भी रहेगा तो उसको यहाँ लिख लिया जाएगा आंसर में, तो छः हो जाएगा। और बाकी सबका एक अंक ले लेते हैं, वो भी लास्ट का। तो यहाँ आठ है और यहाँ पाँच है और यहाँ नौ है। तो इसका मतलब कि उन्नीस का घन कितना आ गया, छः हज़ार आठ सौ उनसठ। थोड़ा सा इसको देख लेते हैं कि यह वीडियो मतलब नीचे की ओर आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो आप लोग का अच्छी तरह से नीचे की ओर भी आ रहा है, इसको थोड़ा सा मिटाते हैं, फिर अगले एग्जाम्पल पे चलते हैं। तो आप लोग को हो सके तो स्क्रीन शॉट ले लीजिए तो अच्छा रहेगा आप लोग के लिए। उम्मीद है कि आप लोग स्क्रीन शॉट ले लिए होंगे, तो इसको मिटाते हैं।
देखिए अब 21 का घन हमको चाहिए, 21 का घन, 21 का घन बराबर वाट। देखिए क्या आता है 21 का घन, तो क्या करेंगे, तीन लाइन खींचेंगे तो दो का घन आठ हो जाएगा। देख लीजिए दो का घन कितना है, आठ है। फिर एक का घन एक है, यहाँ वाले घन यहाँ लिखेंगे और यहाँ वाले का घन यहाँ लिखेंगे, मतलब आगे वाले घन आगे और पीछे वाले घन पीछे। अब इसका वर्ग करके इसमें गुणा करते हैं तो दो का वर्ग चार हुआ और चार का गुणा एक में चार हो जाएगा। अब फिर इसका वर्ग करके इसमें गुणा करते हैं तो एक का वर्ग एक होगा और एक का गुणा दो में करेंगे तो हो जाएगा दो। अब इसका दो गुना कर दीजिए, इसका दो गुना कर दीजिए तो चार का दो गुना कितना हो जाएगा आठ, और दो का दो गुना हो जाएगा आपका चार हो जाएगा। ठीक, अब यहाँ एक है तो एक लिख देंगे। अब यहाँ कुछ बचा नहीं, यदि बचा होता है एक के अलावा, इसके अलावा कोई और अंक भी आता तो यहाँ लिखकर हासिल ले लेते हैं, मतलब जोड़ देते हैं यहाँ पर, तो चार और दो छः हो गया। और यहाँ भी अकेले ही आ रहा है, यहाँ पे भी यदि एक अंक को छोड़कर यदि कोई और अंक आता है तो उसको हासिल यहाँ ले लेते हैं, वो भी है नहीं। आठ चार आपका बारह हो जाएगा। अब यहाँ एक अंक छोड़ेंगे, आपका एक बच गया तो एक यहाँ लिखेंगे तो और आठ है और एक नौ हो जाएगा। अब यही आपका आंसर हो जाएगा, तो नौ हो गया। यहाँ कितना है दो, इसमें का पूरा लेते हैं, इसमें का लास्ट वाला, इसमें का लास्ट वाला, इसमें का लास्ट वाला, तो दो हो गया, छः हो गया, एक हो गया, दो हो गया, छः हो गया, एक हो गया। इसका मतलब इक्कीस का घन कितना हो गया, नौ हज़ार दो सौ इकसठ। ये अभी उम्मीद है कि आप लोग क्लियर हो गया होगा आप लोग को। तो पच्चीस के घन पर चलते हैं, तो पच्चीस का घन देखते हैं कितना आता है पच्चीस का घन। तो सबसे पहले तीन लाइन खींचेंगे तो हो जाएगा दो का घन, पहले दो का घन लिखेंगे तो दो का घन कितना होता है आठ, और पाँच का घन कितना होता है एक सौ पच्चीस। देख लीजिए पाँच का घन कितना है एक सौ पच्चीस है। फिर इसका वर्ग करते हैं तो दो दूना के चार, चार का गुणा करेंगे पाँच में तो चार पाँच बीस। अब फिर क्या करते हैं, इसका वर्ग करते हैं, इसमें गुणा करते हैं तो पाँच का वर्ग पच्चीस और पच्चीस का गुणा दो में करेंगे तो कितना हो जाएगा पचास हो जाएगा। और फिर इसके बाद इसका दो गुना करते हैं, इसका दो गुना करते हैं तो बीस का दो गुना कितना हो जाएगा चालीस, और पचास का दो गुना कितना हो जाएगा सौ हो जाएगा। फिर लाइन खींचेंगे जोड़ेंगे तो एक सौ पच्चीस, तो यह पाँच छोड़कर जो बच जाएगा उसको यहाँ पर लिख देंगे तो बारह हो जाएगा। अब जोड़ते हैं यहाँ पर दो हो जाएगा, पाँच और एक छः हो जाएगा, एक है तो एक, यहाँ भी एक अंक छोड़िए, उसके बाद जो बच जा रहा है वो भी लास्ट से एक एक, एक अंक छोड़िएगा, जो बच जाएगा उसको यहाँ पर जोड़ दीजिएगा, सोलह हो जाएगा। जैसे यहाँ बारह बच गया था, यहाँ बारह जोड़ दिए, यहाँ सोलह बच गया आपका तो सोलह जोड़ेंगे तो छः जीरो जीरो तो आएगा छः, और चार और दो छः एक सात हो जाएगा। तो यहाँ भी एक अंक छोड़िए, आप सात बच गया तो सात यहाँ लिख दीजिए, तो आठ और सात पंद्रह। हम बोले थे कि यहाँ का पूरा लिखा जाता है तो यहाँ का पूरा लिख लीजिए तो पंद्रह हो जाएगा। अब यहाँ लास्ट का एक अंक लिखिए, लास्ट का एक अंक लिखिए और लास्ट का एक अंक लिखिए तो हो जाएगा पंद्रह या छः सौ पच्चीस। तो उम्मीद है कि यह भी आपका घन अच्छी तरह से क्लियर हो गया होगा। तो एक घन और लेते हैं, आप सोचें कि यही सब एग्जाम्पल ये हो सकता है कि यह सब रट के आए होंगे, तो एक एग्जाम्पल आप लोग की तरफ से अपने से ही ले लेते हैं, कोई भी संख्या ऐसा करते हैं इसको मिटा देंगे तभी जगह होगा। तो आप लोग की तरफ से कोई भी एक संख्या बोल दीजिए, या ठीक है, हम अपने से कोई एक संख्या ले लेते हैं कि आप लोगों को कोई भी डाउट न रह जाए। तो मान लीजिए हम पैंसठ ले लिए, क्या ले लिए, पैंसठ का घन ले लिए, ठीक। पैंसठ का घन बराबर वाट, तो छः का घन, और बड़ा संख्या क्यों लिए, क्योंकि बड़ा संख्या भी आप लोग को आ जाएगा, अच्छा रहेगा। पंचानवे है या आप लोग ले सकते हैं, वो भी बोले थे दस से लेकर निन्यानवे तक ही लीजिएगा, क्योंकि यह नियम उसी में लगेगा। तो छः का पहले तीन लाइन खींच लीजिए, तो छः का घन दो सौ सोलह देख लीजिए, है ना, छः का घन दो सौ सोलह और पाँच का घन एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस हो गया, इसका वर्ग कीजिए तो छः का वर्ग छत्तीस और छत्तीस में पाँच का गुणा कीजिए, छः का वर्ग छत्तीस और छत्तीस में पाँच का गुणा करेंगे तो यहाँ पर गुणा करके दिखा दे रहे हैं, छत्तीस पाँच एक सौ अस्सी होगा क्या, पाँच का तीस का पुनः लगा तीन, पाँच पंद्रह तीन अठारह, हाँ एक सौ अस्सी होगा, छत्तीस पाँच एक सौ अस्सी, ठीक। अब उसके बाद इसका वर्ग कीजिए तो पच्चीस, पाँच का वर्ग पच्चीस और पच्चीस छक्का डेढ़ सौ, पाँच का वर्ग पच्चीस और पच्चीस छक्का डेढ़ सौ। फिर क्या करते हैं, ये क्लियर हो गया ना कि इसका घन करते हैं पहले, फिर इसका घन करके यहाँ लिखते हैं, फिर इसका वर्ग करके इसमें गुणा करते हैं, ठीक, फिर इसका वर्ग करके इसमें गुणा करते हैं, ठीक। अब उसके बाद इसका दो गुना, इसका दो गुना, तो एक सौ अस्सी का दो गुना तीन सौ साठ होगा, मतलब अठारह नौ छत्तीस, ठीक है। और पंद्रह दूना तीस मतलब तीन सौ होगा इसका दो गुना। अब इसको क्या, क्या करते हैं, जोड़ते हैं, तो एक सौ पच्चीस तो एक सौ पच्चीस लिख दिए, पाँच छोड़ेंगे बारह बच गया तो बारह यहाँ ले लेंगे, तो दो जीरो जीरो कितना आएगा, दो, और पाँच और एक छः आएगा, और तीन और एक चार हो जाएगा। तो अब यहाँ तो दो छोड़ दीजिए, छियालीस बचा, अब छियालीस ले लीजिए यहाँ पर, छः जीरो जीरो छः हो जाएगा, ठीक। और आठ, आठ चार बारह, आठ चार बारह और छः अट्ठारह, अट्ठारह के आठ हासिल लगा एक, तीन और एक चार और एक पाँच हो जाएगा, हासिल एक बचा था ना, तो यहाँ पे एक अंक छोड़िए आपका अंठावन बच गया, तो अंठावन यहाँ इस बार लिखिए, तो आठ छः चौदह के चार हासिल लगा एक, पाँच एक छः हासिल एक सात, दो है तो दो। हम पहले बोले थे कि यहाँ का पूरा लिखा जाता है, तो यहाँ का पूरा लिख लीजिए दो सौ चौहत्तर। उसके बाद एक एक अंक ले लीजिए, वो भी लास्ट का छः है, दो है और यहाँ पाँच है। तो इसका मतलब पैंसठ का घन कितना आ गया आपका, दो लाख चौहत्तर हज़ार छः सौ पच्चीस। मतलब पैंसठ में पैंसठ गुणे पैंसठ गुणे पैंसठ, मतलब तीन बार गुणा कर लीजिए, आपका यही आएगा दो लाख चौहत्तर हज़ार छः सौ पच्चीस। तो उम्मीद है कि आप लोग को किसी भी संख्या का घन निकालने आ गया होगा। आप पूछें कि मतलब एक से नौ तक तो बोले थे, याद कर लीजिए, ठीक। अब उसके बाद बोले कि दो अंकों वाला यह ट्रिक है, तो आपका दो अंकों तक ही केवल क्या सौ भी तो लिया गया है, तो सौ का भी घन बता दीजिए, तो सौ का भी घन जान लीजिए। सौ का घन मतलब सौ, सौ का घन मतलब सौ का तीन बार गुणा करेंगे, तो सौ का तीन बार गुणा कीजिए तो एक गुणे एक गुणे एक बराबर क्या आएगा, एक, दो शून्य दो चार और दो छः, दो शून्य दो चार और दो छः हो गया आपका। इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख, मतलब दस लाख आएगा। सौ का घन कितना हो जाएगा, दस लाख। तो इसका मतलब आप लोग को एक से सौ तक के संख्याओं का घन अच्छी तरह से क्लियर हो गया होगा। और इसके अगले वाले वीडियो में इसी संख्याओं का जो यहाँ पर घन पढ़ाया गया, अब उसका घनमूल पढ़ा दिया जाएगा, ठीक। तो आज के लिए बस इतना ही। Good bye student and thanks watching for videos.